आने वाले दिन उथल-पुथल भरे हो सकते हैं उन लोगों के लिए जो देश के विकास को रोकने के लिए सेक्युलरिज्म का चोला ओढ़कर बैठे रहते थे। उन लोगों के लिए तूफान भरे हो सकते हैं आने वाले दिन जो राष्ट्रवाद की आंच को धीमी करने के लिए अल्पसंख्यक तुष्टिकरण को धार दे रहे थे। और ऐसा क्यों होगा? क्योंकि मोदी सरकार कुछ बड़े फैसले लेने के लिए तैयार हो चुकी है, पूरी तरह से कमर कस चुकी है। और क्यों? क्योंकि जब इस देश में एक देश एक विधान हो सकता है, एक राष्ट्र एक राशन कार्ड हो सकता है, एक राष्ट्र एक ग्रिड एक फ्रीक्वेंसी हो सकती है, एक राष्ट्र एक उर्वरक की नीति लागू की जा सकती है, एक साथ 10 करोड़ से अधिक किसानों को सम्मान निधि दी जा सकती है, तो एक भारत श्रेष्ठ भारत का संकल्प पूरा करने के लिए एक देश एक सिविल कोड का कानून क्यों नहीं बन सकता? एक देश एक जनसंख्या की नीति क्यों नहीं बन सकती है? तो याद रखिए, अब इन सवालों से टकराने का समय आ चुका है, क्योंकि मोदी सरकार ने एक ऐसा काम कर दिया है जो न भूतो न भविष्यति है। उन सभी शक्तियों को हमेशा के लिए हाशिए पर धकेल दिया गया है, उसे खत्म कर दिया गया है जो सीएए के समय देश को अराजकता में धकेलने का प्रयास कर रहे थे। सरकार जल्द ही कुछ बड़े फैसले लेने वाली है जिसके संकेत धीमी आंच पर मिल रहे हैं। आज के इस वीडियो में पूरी खबर आपको दूंगा। साथियों नमस्कार, मैं हरिश्चंद्र बर्णवाल आपको इन महत्वपूर्ण खबरों की जानकारी दूं जो अगले कुछ ही महीनों में या फिर 2024 के चुनाव से पहले लागू की जाने वाली है। लेकिन उससे पहले आपको मैं थोड़ा फ्लैशबैक में लेकर चलता हूं। वो इसलिए कि जब आप पीछे की खबरों को देखेंगे तब आपको भारत का भविष्य नजर आएगा और तभी आप समझ पाएंगे कि इन खबरों की अहमियत क्या है। साल 2019 याद कीजिए, भारत के इतिहास में मील का पत्थर है। इस देश में पहली बार कोई गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री लगातार दूसरी बार जीत कर आया, सरकार बनाया। और याद कीजिए कि जब 2019 में सरकार बनी तो क्या-क्या फैसले हुए। आपको एक छोटी सी झलक दे रहा हूं, आप समझने की कोशिश कीजिएगा, फिर आपको आने वाले दिनों की कहानी समझ में आएगी। इसी साल तीन तलाक कानून को अपराध घोषित करने वाला कानून बनाया गया। इसी साल जम्मू कश्मीर का जो विशेष दर्जा है यानी आर्टिकल 370 वो खत्म किया गया। इसी साल सर्वोच्च न्यायालय ने श्री राम जन्मभूमि पर श्री राम लला के स्वामित्व को कानूनी वैधता दी और ये मोदी सरकार की वजह से हुआ, वरना पिछली सरकारें तो टाल रही थी। इसी साल भारतीय संसद में भारतीय नागरिकता कानून में संशोधन किया गया, यानी सीएए कानून।
लेकिन इसके बाद क्या हुआ? जो राष्ट्र विरोधी ताकतें हैं वो पूरे देश को अराजकता की ओर धकेलने में जुट गई। कई ताकतें हैं जिसमें विपक्षी पार्टियां भी शामिल हो गई। और याद रखिए, देश में हिंसा को भी सीएए प्रोटेस्ट के नाम पर जस्टिफाई किया जाने लगा। और इसके बाद क्या हुआ? इसके अलावा दो साल यानी 2020 और 2021 भी कोरोना की भेंट चढ़ गया। लेकिन ये मत सोचिएगा कि सरकार पीछे हट गई, सरकार डर गई, ऐसा नहीं है बिल्कुल भी। जो लोग इस गलतफहमी में है ना, अब वो सारी गलतफहमी उतरने वाली है। ये जो छप्पन इंच का सीना कहा गया ना, ये शब्दों की बात नहीं है, ये लेटर एंड स्पिरिट में मोदी सरकार लागू करना जानती है। और जो लोग सीएए को लेकर मदहोश हुए बैठे हैं कि अब तो सरकार डर गई है जी, कुछ नहीं होगा, उनके लिए पहले एक बयान सुनाता हूं। ये केंद्रीय गृह मंत्री AmitShah जी ने दिया है, जरा कान खोलकर सुन लीजिए, आगे की जो बातें हैं ना वो सब समझ में आ जाएंगी, सुन लीजिए।
कोरोना की लहर समाप्त होते ही सीएए को हम जमीन पर उतारेंगे और हमारे भाइयों को नागरिकता देना का काम।
समझ गए ना AmitShah जी ने क्या कहा है? यानी कि अब वो समय आ चुका है और इस दिशा में पहला कदम पड़ चुका है, जब आतंकी संगठन पीएफआई उस पर बैन लगा दिया गया, जो अराजकता फैलाने में विपक्षी दलों का सबसे बड़ा हथियार बना हुआ था। अब तो सारी खबरें एक एक करके सामने आ रही हैं ना। अब मोदी सरकार एक बार फिर देश को ऐतिहासिक परिवर्तनों के दौर में ले जाने की तैयारी कर रही है और इससे जुड़ी दो बड़ी खबरें आई हैं जो हल्की फुल्की दिखाई जा रही हैं, लेकिन जैसे कहते हैं ना कि पूरी खबर एक लीक में बताना और आपको समझाना कि किस तरीके से चीजें पक रही हैं, वो मैं आपके सामने रख रहा हूं। पहली खबर प्रयागराज में RSS की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक से आई और वहां जो सबसे बड़ा मुद्दा बना वो था जनसंख्या नियंत्रण किस प्रकार से किया जाए। और बैठक के बाद जो सर सह कार्यवाह दत्तात्रेय होसबोले, उन्होंने क्या बयान दिया? उन्होंने कहा कि भारत में जनसंख्या नियंत्रण कानून सभी पर समान रूप से लागू होना चाहिए। और दत्तात्रेय होसबोले जी ने जो कहा है वो RSS के संघ प्रमुख, मतलब संघ प्रमुख MohanBhagwat जी के उस बयान को आगे बढ़ा रहे थे जो उन्होंने दशहरा के समय दिया था। और क्या कहा था आप देखिए कि धर्म के आधार पर जनसंख्या असंतुलन को अनदेखा नहीं किया जा सकता है। MohanBhagwat ने धर्म के आधार पर जनसंख्या में असंतुलन से देश में विभाजन और राष्ट्रों के धार्मिक चरित्र बदलने के उदाहरण दिए थे।
और याद रखिए, ये जब बातें हो रही है ना, तो कुछ ही समय पहले उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ MohanBhagwat से मिले हैं और ये मानकर चला जा रहा है कि हो सकता है उत्तर प्रदेश में सबसे पहले जनसंख्या नियंत्रण कानून से जुड़ा कोई कानून लाया जाए, ये समझ लीजिए। वैसे जिस समय जनसंख्या नियंत्रण कानून की बात हो रही है ना, ठीक उसी समय SupremeCourt में एक याचिका आई और ये याचिका थी समान नागरिक संहिता यानी UniformCivilCode को लेकर। तब उस याचिका के दौरान जब SupremeCourt में केंद्र सरकार गई, सरकार ने शपथ पत्र में क्या कहा आपको समझना चाहिए। उसने कहा कि कोर्ट संसद को कानून बनाने के लिए बाध्य नहीं कर सकती। एक प्रकार से सरकार ने SupremeCourt को उसकी लक्ष्मण रेखा भी बताई है, क्योंकि आजकल जो कोर्ट से फैसले आ रहे हैं, जो ऑब्जर्वेशंस आ रहे हैं, वो भी कई बार चिंता पैदा करने वाले होते हैं। और इस बार SupremeCourt ने कहा तो बोला भैया ये तो आप कैसे करेंगे, आप संसद को आदेश देंगे क्या? संसद तो सॉवरेन पावर है ऑलरेडी, आप उसको कुछ नहीं कह सकते। और याद रखिए, सरकार ने यह भी कहा कि संसद इस मामले पर विचार करके उचित समय पर कानून बनाएगी। यानी एक तरह से कहें तो देश में UniformCivilCode और पॉपुलेशन कंट्रोल बिल लाने के लिए जो माहौल है ना, वो तैयार होने लगा है। सरकार ने समान नागरिक संहिता पर कानून बनाने के लिए 22वें विधि आयोग को काम सौंप दिया है कि भैया आप पढ़िए, देखिए क्या कुछ किया जा सकता है, क्योंकि ये तो सरकार का काम है ना, कोर्ट का काम नहीं है। और जब सरकार कानून बनाती है तब तो क्या हाल था, आपने देखा होगा किस प्रकार से पूरे देश में अराजकता फैलाने की कोशिश की गई थी सीए में, वहां कोर्ट का काम है। और सरकार ने कोर्ट में भी शपथ पत्र देकर कहा है कि विधि आयोग की सिफारिशें मिलते ही सरकार इस पर कानून बनाएंगी। इतना ही नहीं, देश में UniformCivilCode को लेकर सरकार ने एक और बड़ा काम किया है। सरकार ने यह कहा है कि जो भी राज्य सरकार चाहे तो अपनी तरफ से कानून बना सकती है। और ये देखिए आप report, states free to legislate on uniform civil code, law minister ये कह रहे हैं। और इस मामले में Uttarakhand ने शुरुआत भी कर दी और Uttarakhand पहला ऐसा राज्य बन, बन गया है जिसने कानून बनाने की प्रक्रिया शुरू कर दी है। वैसे आपके मन में यह सवाल उठ सकता है कि क्या Uttarakhand अपने मन से अपनी तरह से क्या कानून बना सकता है UniformCivilCode? तो ऐसा कानून बन चुका है और जानते कहां पे है? गोवा में है। गोवा एक ऐसा राज्य है जहां सभी धर्मों के लिए UniformCivilCode पुर्तगालियों के शासनकाल से लागू हैं। और इस पर मैंने एक वीडियो भी बनाया, आपको देखना चाहिए, मेरे वो लिंक मैं शेयर कर दूंगा, आप देखिएगा कि गोवा में किस प्रकार से ये UniformCivilCode लागू है। और ये एक मजबूत उदाहरण है कि कैसे सभी धर्मों के लोगों के बीच UniformCivilCode को लागू किया जा सकता है। और एक बात और आपको जानकारी देना चाहूंगा दोस्तों कि 1835 से जब अंग्रेजों का शासनकाल था तो वहां पर क्रिमिनल Law सभी धर्मों के लिए अलग-अलग हुआ करते थे। तो अंग्रेजों ने सबको खत्म कर दिया, बोला नहीं धर्म के हिसाब से ये पनिशमेंट नहीं होना चाहिए। उसने एक, अ, समान अप-, आपराधिक संहिता लागू किया और वो सफलतापूर्वक अभी भी जारी है। अब सवाल ये है कि जब अलग-अलग धर्मों के लिए अलग-अलग सजा थी, वो एक हो गई, तो समान नागरिक संहिता क्यों नहीं हो सकता है? इसका मतलब है कि जो लोग भी UniformCivilCode के अगेंस्ट में तर्क दे रहे हैं वो गलत है। इसे लागू किया जा सकता है और याद रखिए ये जल्द ही लागू भी होगा, 2024 के चुनाव से पहले लागू होगा। साथियों, प्रधानमंत्री मोदी की नीति और नीयत में किस प्रकार से भारत बसता है, इसे आप India First की विदेश नीति और एक भारत श्रेष्ठ भारत की आंतरिक नीति से समझा जा सकता है। इसे प्रधानमंत्री मोदी की आत्मनिर्भर भारत की आर्थिक और सामरिक नीति से भी समझा जा सकता है। 2014 के बाद जहां उन्होंने राजनीतिक, सामाजिक, सामरिक परिस्थितियां पैदा की, जिसके बाद ये कानून बनाया जा सका, वहीं 2019 के बाद उन्होंने वो परिस्थितियां तैयार की हैं जिसके बाद अगर ये कानून लागू किया जा सके तो कोई भी इस देश को अराजकता की तरफ धकेल ना सके। और यही वजह है दोस्तों कि ये कहा जाता है कि जहां बाकी नेताओं की सोच खत्म हो जाती है, वहीं से प्रधानमंत्री मोदी की सोच शुरू होती है। और यही तो India First की सबसे बड़ी नीति है। बहुत बहुत धन्यवाद। आपसे निवेदन है कि आप मेरे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और इस बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। नमस्कार।